Hello friends, welcome to GyanGita. आज हम बात करेंगे फ्रिट्ज स्टोरी के writer satyajit ray के बारे में। फ्रेंड्स, satyajit ray का जन्म सेकेंड मई 1921 में कलकत्ता में हुआ था। वो एक famous writer, director, illustrator, music composer रह चुके हैं। उन्होंने कई शॉर्ट स्टोरीज और नॉवेल भी लिखी हैं। उनको भारत रत्न अवार्ड, दादा साहेब फाल्के अवार्ड और इंडियन नेशनल फिल्म अवार्ड से भी नवाजा गया है। satyajit ray ने 26 हॉरर स्टोरीज लिखी हैं। उनमें से एक फेमस शॉर्ट स्टोरी फ्रिट्ज के बारे में आज हम बात करेंगे। मैंने फ्रिट्ज की समरी ऑलरेडी अपलोड कर दी है। इस वीडियो में हम फ्रिट्ज की स्टोरी को डिटेल में जानेंगे। अगर आपने अब तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। ये फ्रिट्ज एक डॉल होती है। ये डॉल फ्रिट्ज के मेन कैरेक्टर जयंतो की होती है और इस कहानी को हमें नैरेट कर रहे हैं जयंतो के फ्रेंड शंकर। तो शंकर ये फ्रिट्ज के नैरेटर है। तो चलिए फ्रेंड्स जानते हैं फ्रिट्ज की कहानी के बारे में। इसका मेन कैरेक्टर है जयंतो। ये जयंतो न्यूज़पेपर के एडिटोरियल डिवीजन में काम करता है और उसका फ्रेंड है शंकर। ये शंकर एक टीचर होता है। कहानी की शुरुआत यूं होती है कि जयंत और उसका फ्रेंड शंकर दोनों ट्रेन में बैठकर बूंदी जा रहे हैं, जो कि राजस्थान में है। ये बूंदी जयपुर उदयपुर जितनी फेमस प्लेस नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन फिर भी ये दोनों बूंदी जा रहे हैं क्योंकि जयंत तो जब छोटा था, जब वो छः साल का था, था तब वो अपने पेरेंट्स के साथ बूंदी आया था। जयंतो के पापा आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में काम करते थे। तब जयंतो अपने मम्मी पापा के साथ बूंदी आया था और वो सौ साल पुराने ब्रिटिशर्स के बनाए हुए सर्किट हाउस में ठहरे थे। और आज 31 ईयर के बाद, 31 साल के बाद जयंतो फिर वापस उसी सर्किट हाउस में उसी जगह आता है कि जब वो छः साल का था तब आया था। जयंतो और उसका फ्रेंड शंकर उसी सर्किट हाउस में ठहरे थे जहाँ पे जयंतो पहले रुका हुआ था। जब वो छोटा था तब आया था, तब उसी सर्किट हाउस में रुका था। अचानक शंकर नोटिस करता है कि जयंत एकदम शांत दिखाई देता है, वो थोड़ा सैड भी होता है। तो शंकर पूछता है कि क्या हुआ, तुम क्यों इतने सैड हो? तो जयंत तो डिनाई करता है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। और फिर वो दोनों गार्डन में वॉक के लिए निकल जाते हैं, चाय पीते हैं। तो जयंतो को देवदार का ट्री याद आता है।
वो शंकर को बोलता है कि यहीं कहीं एक देवदार का ट्री है और वो बहुत खुश है। वो देवदार का ट्री ढूँढने में लग जाता है और उसको देख के जयंतो को अपनी पुरानी यादें याद आती हैं। वो याद करता है और बोलता है कि हम जब पहले यहाँ पे आए थे तभी कुक था, उसका नाम था दिलावर। वो आगे बताता है कि मेरे पापा यहाँ पे बैठा करते थे और मेरी मम्मी यहाँ पे नीटिंग का काम किया करती थी। और जयंत तो बोलता है कि और जयंतो को अपनी डॉल याद आती है फ्रेंड्स। ये डॉल उसके अंकल उसके लिए स्विट्जरलैंड से लाए थे और उस डॉल का नाम था फ्रिज। ये डॉल एक ओल्ड मैन की 12 इंच लंबी फिगर थी। वो बिल्कुल रियलिस्टिक लग रही थी और उसके अंकल उसको बोल रहे थे कि ये उसके अंकल ने ये डॉल एक ओल्ड मैन से खरीदी थी और ये ओल्ड मैन उसको फ्रिज बुलाता था। और ये ओल्ड मैन ने उस अंकल को बोला था कि इस डॉल को हमेशा फ्रिज के नाम से ही बुलाना तो ही ये रिस्पॉन्ड करेगी। और ये डॉल जयंतो की फेवरेट थी। हालाँकि जयंतो के पास बहुत सारे टॉयज थे, लेकिन वो हमेशा इसी डॉल के साथ खेलता रहता था और इसी डॉल से वो बातें भी किया करता था। लेकिन उसके मम्मी पापा को ये पसंद नहीं था कि वो दिन भर इसी डॉल के साथ खेले, इसी डॉल के साथ बातचीत करे। इसलिए उसके पापा ने उसको कई बार वार्न भी किया था कि तुम, तुम्हारे पास कितने सारे टॉयस है, तुम दूसरे टॉयज से भी खेलो, एक ही डॉल से इतना ज़्यादा अटैचमेंट तुम मत रखो। और अचानक ये सब कहते कहते वो एकदम चुप हो जाता है, एकदम शांत हो जाता है। तो शंकर कहता है कि क्या हुआ, उस डॉल का क्या हुआ? तो जयंत तो बोलता है कि फिर एक दिन वो डॉल टूट गई और डिस्ट्रॉय हो गई। एक दिन जब जयंत तो अपने मम्मी पापा के साथ चाय पी रहा होता है, तभी उसके पैंट पे चाय गिरती है और वो, और तभी वो चेंज करने के लिए अंदर जाता है। उसी वक्त दो डॉग आते हैं और वो डॉग इस डॉल को छीन के ले जाते हैं और ये दोनों डॉग ने उस डॉल का पूरा फेस डिस्ट्रॉय कर दिया था। उसको पहचानना भी मुश्किल था कि ये फ्रिज ही है, ये वही डॉल है। और फिर उसके बाद उन लोगों ने देवदार ट्री के नीचे उस डॉल को बरी कर दिया था। और आज इतने सालों बाद जयंत तो जब वहाँ पे गया है तब ये सब मेमोरीज उसको याद आ रही आ रही है, ये डॉल उसको याद आ रही है कि उसके अंकल थे वो स्विट्जरलैंड से जयंतो के लिए डॉल लाए थे जिसका नाम था फ्रिज। वो दिन भर उसके साथ ही टाइम स्पेंड किया करता था, लेकिन एक दिन अचानक दो स्ट्रे डॉग ने उसकी डॉल छीन ली और उसको डिस्ट्रॉय कर दिया, उसका पूरा फेस तोड़ दिया था। और फिर जयंत और उसके पापा ने उस डॉल को देवदार ट्री के नीचे बरी कर दिया। इस तरह से डॉल उसकी जिंदगी में अब नहीं रही थी। ये सब जयंतो को याद आता है और इसलिए अब शंकर को पता चला कि क्यों देवदार ट्री को इस तरह से जयंतो ढूंढ रहा था।
इस बातचीत के बाद जयंत और शंकर दोनों अपने सर्किट हाउस में दस बजे वापस चले चलते हैं और फिर दोनों रेस्ट कर रहे होते, सो रहे होते हैं। पहले शंकर सो गया होता है और कहीं पे आवाज़ आती है तो शंकर उठ जाता है और उठ के वो देखता है कि जयंत तो बिल्कुल स्ट्रेस में बेड पे बैठा हुआ है। तो वो जयंत से पूछता है कि क्या हुआ, तुम क्यों इस तरह से बैठे हो? तो जयंत तो बोलता है कि ऐसा दूसरी बार हुआ कि मैं खड़ा होकर बैठ गया। जयंत तो बोलता है कि मुझे किसी की आवाज़ आ रही है, मुझे लगता है कि फ्लोर पे कोई चल रहा है। फिर लाइट करके भी देखा उन लोगों ने, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं था। शंकर बोलता है कि शायद कुछ रैट हो गए होंगे, इसलिए आवाज़ आ रही होगी, लेकिन दरवाज़ा तो बंद है और आने जाने का तो फिर यही रास्ता है। और जयंत तो कहता है कि हो ना हो, जो भी कोई है वो अभी भी इस रूम में मौजूद है। जयंत को ये फील होता है कि रूम में कोई है और कोई चल रहा है। और फिर तभी जयंत तो बोलता है शंकर को कि मुझे लगता है कि मेरी क्विल्ट पे ब्राउन सर्कुलर मार्क्स दिख रहे हैं मुझे। जयंत तो कह रहा है कि हो ना हो यहाँ पे कोई है। और शंकर कह रहा है कि नहीं नहीं, ऐसा तुम्हें लग रहा है यार, तुम्हें बहुत बुरा सपना देखा होगा, इसलिए तुम ऐसे बिहेव कर रहे हो। और फिर दोनों सो जाते हैं और मॉर्निंग में उठ के वो लोग कार में बूंदी फोर्ट देखने जा रहे होते हैं। और रास्ते में जयंतो को अपनी पुरानी यादें याद आती है। वो शंकर को कहता है कि हो ना हो, कल रात फ्रिट्ज़ मेरे कमरे में आया था और वो जो मार्क्स दिख रहे थे ना मेरे क्विट पे, वो उसके फुटप्रिंट के थे। और तभी शंकर समझ जाता है कि ये जयंतों की इमेजिनेटिव आइडियाज है और उसको इस आइडियाज से फ्री करना ही पड़ेगा, वरना ये पूरा दिन फ्रिट्ज के बारे में ही सोचता रहेगा। इसलिए वो उसको बोलता है, तुम लोगों ने फ्रिट्ज को जहाँ बरी किया था ना, हम वहीं चलते हैं, चलो चल के देखते हैं कि वो वहाँ है कि नहीं। और वो गार्डन में जाके गार्डनर को रिक्वेस्ट करते हैं कि उसके लिए खड्डा खोदने में उसकी सहायता करे। फ्रिट्ज जहाँ पे बरी किया गया है उस जगह को खोदने में गार्डनर उनकी हेल्प करे। तो गार्डनर मान जाता है और फिर और फिर खड्डा खोदकर वो लोग देखते हैं तो शौक हो जाते हैं कि जहाँ पर फ्रिट्ज को बरी किया गया था उस जगह उन लोगों ने जो देखा वो देख के ठंड में भी जयंतों को पसीने आ गए। उस हॉल में देखकर उसकी आँखें भी फड़कने लगी। वो लोग विश्वास नहीं कर पा रहे थे, वो लोग डर गए थे। उसकी आवाज़ भी रफ हो गई ये देख के कि उस खड्डे में एक 12 इंच लॉन्ग 12 इंच लंबा वाइट ह्यूमन स्केलेटन था। फ्रिट्ज की जगह उन लोगों को एक स्केलेटन मिला और यहीं पे स्टोरी खत्म होती है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, इसका एंड को writer ने हम पर छोड़ा है कि हम क्या सोचते हैं कि या ये स्टोरी हॉरर स्टोरी है कि जयंतों की इमेजिनेशन थी। उस रात जयंतों के ऊपर जो चल रहा था क्या वो माउस था या फिर सच में फ्रिट्ज डॉल थी? और ये सवाल हमें सोचने पे मजबूर कर देता है। फ्रेंड्स, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.